Hello and welcome student. Student आज की वीडियो हमारी रहेगी एमसीक्यूज बेस्ड। तो ये क्वेश्चन जो है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखने से पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से आंसर को कमेंट करें कमेंट बॉक्स पे। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है स्टूडेंट? क्वेश्चन कह रहा है कि live together is the result of. Live together जो है ये किसका रिजल्ट है? संस्कृताइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन या सेक्युलरिज्म या फिर वेस्टर्नाइजेशन? जल्दी से बताइए, चारों ऑप्शन में से इसका सही उत्तर क्या होगा। जल्दी से कमेंट बॉक्स पे इसका आंसर कमेंट करिए। I hope सबने कमेंट कर लिया होगा। तो इसका जो आंसर है स्टूडेंट वो है D, westernization is the answer. Live together का जो रिजल्ट है वो क्या होता है? वेस्टर्नाइजेशन, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने है, जल्दी से आंसर दीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? The process of breaking breaking up a joint family start from. जल्दी से बताइए क्या इसका सही आंसर होगा? इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन, सेकुलरिज्म या फिर लाइबराइजेशन। जल्दी से बताइए क्या सही उत्तर होगा इसका क्वेश्चन नंबर टू का। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो आंसर है स्टूडेंट वो है A, industrialisation is the right answer. ठीक है, याद रखिएगा industrialisation is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से इसका भी आंसर दीजिए। स्टूडेंट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the dowry prohibition act, dowry को हटाने के लिए, डोयरी को बंद करने के लिए जो एक्ट किया गया था, लाया गया था, when it is a passed, ये एक्ट कब पास किया गया? 1961, 1972, 1978 या फिर 1960। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा इसका। सबने पढ़ा होगा, बहुत ही इजी है, जल्दी से बताइए। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डोयरी प्रोहिबिशन एक्ट लाया गया था 1961 में। कब लाया गया था? 1961 में। तो ए इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर दीजिए। देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर सही से करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि maintenance and welfare of parent and senior citizen act when it is passed. Maintenance और welfare of parent and senior citizen act, ये एक्ट था एक, ठीक है, जो मेंटेन करने के लिए, ठीक है, वेलफेयर के लिए पेरेंट के और सिटीजन, सीनियर सिटीजन के लिए लाया गया था। ये कब बनाया गया, कब पास हुआ, जल्दी से बताइए। क्या ये 2001 को या फिर 2008 को या फिर 2007 या फिर 2011 को हुआ? जल्दी से बताइए क्या इसका सही आंसर होगा।
I hope अभी तक सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है स्टूडेंट वो है C 2007 is the right answer for this question. याद रखिएगा the maintenance and welfare of parent and senior citizen act जो था ये 2007 को लाया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट पे क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर कीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है student, in which year sati practice abolished by the British government. सती प्रथा, ठीक है, एक प्रथा थी, ठीक है, जिसमें जो विडोज होती थी उनके हस्बैंड के साथ में उनको जला दिया जाता था, ठीक है। कुछ जगहों पे ऐसी प्रथा चलना शुरू हो गई थी, ठीक है। तो कह रहा है कि कब अबोलिश की गई और ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम पे हुई है, जल्दी से बताइए। ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम पे हुई है और ये कब अबोलिश की गई थी? क्या 1820 में हुई है या फिर 1829, 1828 या फिर 1850 में? जल्दी से बताइए। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो right answer is 1828, C is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है student, the history of human marriage, who wrote this book. ये हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज की बुक किसने लिखी थी इनमें से, जल्दी से बताइए। क्या वो मैकलिवर एंड पेज 1927, ठीक है, या फिर वेस्टरमार्क था 1921, या फिर डेरखेम 1914 में किया था, या फिर किंग्सले डेविस ने 1920 में किया था। The history of human marriage ये बुक थी, किसने लिखी है इनमें से, जल्दी से कमेंट करिए रही सही आंसर इसका कमेंट बॉक्स पे। तो I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, ठीक है, Westermarck 1920 is the right answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर करिए स्टूडेंट। क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, the extended family as a composite form of the family, who says this. Extended family जो है वो composite form of the family है, ये किसने कहा था, जल्दी से बताइए। टीबी बोटोमोर, ऑगबोर्न निमकॉफ या इमाइल दुर्खिम और नन ऑफ this, क्या इसका सही आंसर होगा? जल्दी से इसका उत्तर कमेंट करिए कमेंट बॉक्स पे। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है स्टूडेंट वो है T B Bottomore, A is the right answer. याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने है, जल्दी से इसका भी आंसर कीजिए। देखते हैं कितने बच्चे इसका कमेंट बॉक्स पे कमेंट आंसर करते हैं कमेंट और सही आंसर करते हैं, जल्दी से करिए।
What age is identified as old age in India? किस एज को इंडिया में ओल्ड एज माना जाता है इन सब एज में से? क्या वो 60 है, 55 है, 62 है, 58 है? अगर थोड़ा सा भी गेस करोगे ना, कहीं ना कहीं क्लू मिलेगा और इसका आंसर आप आराम से कर सकते हो। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो आंसर है वो है A, 60 is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the Hindu marriage act passed by the government. Hindu marriage act जो था ये गवर्नमेंट ने पास तो किया था, बट कब किया था जल्दी से बताइए। 1957 ए आंसर है, या बी 1958, या सी 1955, या डी 1954। क्या इसका आंसर होगा? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए। I hope सबने गेस कर लिया होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर है सी, 1955 में हिंदू मैरिज एक्ट पास किया गया गवर्नमेंट के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से आंसर कीजिए इसका भी, जल्दी करिए। In which year special marriage act has pass? कौन से ईयर में स्पेशल मैरिज एक्ट जो था गवर्नमेंट के द्वारा पास किया गया? कौन से ईयर में गवर्नमेंट के द्वारा स्पेशल मैरिज एक्ट पास किया गया? जल्दी से बताइए। क्या वो ए है 1950, बी 1969, सी 1952 या फिर डी 1954? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए इसका आंसर। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो आंसर है वो है D 1954 is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर कीजिए स्टूडेंट। क्या कह रहा है question? The child marriage act, restraint act when it is pass. ये चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट जो था ये कब पास किया गया, जल्दी से बताइए। और कमेंट बॉक्स पे ये भी बताना मुझे कि ये एक्ट था क्या, ठीक है। देखते हैं कितना पढ़ा आपने, ठीक है, जल्दी से बताइए। क्या ए था 1927, बी था 1920, सी था 1929 या 1930 इज द राइट आंसर? जल्दी से बताइए क्या इसका सही आंसर होगा, जल्दी बताइए। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका आंसर है सी 1929 is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर दीजिए। Family planning research and programme committee बनाई गई। क्या कह रहा है कि family planning research and programme committee जो थी ये कब बनाई गई, ये कब एस्टेब्लिश हुई है, आप वो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताइए, जल्दी करिए। क्या वो ए था 1953, बी 1945, सी 1967 या डी 1989? जल्दी बताइए। I hope सबने गेस कर लिया होगा। तो इसका आंसर है ए 1953 is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन सामने, जल्दी से आंसर करिए। कह रहे control family planning board when it is establish, ये कब बनाया गया? 1956, 1957, 1961 या 1962? जल्दी से बताइए क्या सही आंसर होगा इसका। गेस कर लिया होगा सबने, तो देखिए इसका आंसर जिन्होंने गेस नहीं किया उनके लिए आंसर है B, 1957 is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर करिए। Who is the writer of modern family? Modern family का राइटर कौन था? इन सब राइटर्स में से सारे राइटर के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन सा राइटर ऐसा था जिसने मॉडर्न फैमिली बुक लिखी है? Kingsley Davis, Robert F Finch, MacIver and Page and none of them. जल्दी से बताइए। I hope इसका भी आंसर सबको पता होगा, तो जिनको नहीं पता उनके लिए है B. B is the right answer for this question. Robert F Winch is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फिफ्थ पे। फिफ्थ बताइए मुझे, जल्दी करिए, इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा है फिफ्टींथ क्वेश्चन, सॉरी फिफ्थ बोल रहा था मैं, फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या कह रहा है? Fifteen question, the family who wrote, the family who wrote this book, जल्दी से बताइए the family book लिखने वाला कौन था? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए, the family किसने लिखी है? Kingsley Davis, Robert F Winch, John Bradshaw या एम एन श्रीनिवास। जल्दी से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए। I hope सबने गेस कर लिया होगा, तो इसका आंसर है John Bradshaw is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जल्दी से इसका भी आंसर दीजिए। क्वेश्चन कह रहा है the caste and joint family, the caste and joint family who wrote the book, the caste and joint family who wrote this book, जल्दी से बताइए। R P Desai, M N Srinivasan, Ramanuj Ganguly या डॉक्टर इरावती कार्वे, जल्दी से बताइए। I hope इसका भी सबने आंसर गेस कर लिया होगा, तो इसका आंसर है A R P Desai is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहे हैं student, the kinship organisation in India who wrote this book. Kinship organisation in India इस बुक को किसने लिखा था, जल्दी से बताइए। R P Desai, M N Srinivasan, Ramanuj Ganguly या डॉक्टर इरावती कार्वे, जल्दी से बताइए क्या सही उत्तर होगा इसका। I hope सबने गेस कर लिया होगा, तो इसका आंसर है D, doctor Irawati Karve is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर करिए। In which year central social welfare board establish, कौन से साल में सेंट्रल social welfare board बनाया गया? 1956, 1960, 1953 या 1950 में? जल्दी से कमेंट करिए, बहुत इजी क्वेश्चन है।
I hope सबको पता होगा। तो इसका आंसर है student C, 1953 is the right answer. ठीक है, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। स्टूडेंट क्वेश्चन सामने है, जल्दी से आंसर करिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि family is a dash part of society. Family जो है वो डैश पार्ट है, ठीक है, सोसाइटी का कौन सा पार्ट हो सकता है, जल्दी से बताइए। क्या वो ए है federal part, central part B, या सी पॉलिटिकल पार्ट, या डी इकोनॉमिकल पार्ट? जल्दी से बताइए क्या इसका आंसर होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा भी अगर पढ़ा हुआ है अच्छे से तो आप आराम से इसका आंसर कर सकते हो। तो इसका जो राइट आंसर है स्टूडेंट सबको पता होगा, family is the central part according to sociology. Family जो है वो सेंट्रल पार्ट है किसका, सोसाइटी का, याद रखिएगा। तो चलिए वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पे देखते हैं इसका आंसर कितने बच्चे अच्छे से करते हैं, सही से करते हैं, जल्दी से बताइए। कह रहा है which is not related to joint family, इनमें से कौन सा जो है वो जॉइंट फैमिली के साथ रिलेट नहीं करता है। ठीक है, जल्दी से बताइए। क्या वो कॉमन प्रॉपर्टी है, हाई इंटरेक्शन है, बिग मास है, जनरेशन रिलेशनशिप है, या ऑल ऑफ देम है? जल्दी से बताइए क्या इसका सही आंसर होगा। ठीक है, ए है, बी है, सी है, डी है या ई है? कमेंट करिए जल्दी से आंसर। हमें वो बताना है जो जॉइंट फैमिली के साथ रिलेट नहीं करता। ठीक है, जल्दी से बताइए। चलो हम बात करते हैं कि जॉइंट फैमिली के साथ कौन-कौन सी चीज़ें रिलेट करती हैं। पहली बात, जॉइंट फैमिली में सबकी प्रॉपर्टी कॉमन होती है, ये इनकी करेक्टरिस्टिक्स बता रहा हूँ। पहली बात ये तो इसका मतलब जॉइंट फैमिली में होता है, ये तो आंसर नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, सॉरी कॉमन प्रॉपर्टी नहीं होती, ठीक है, याद रखना। उसके बाद आता है हाई इंटरेक्शन, जल्दी से बताइए, ये भी रिलेट करता है, ये जॉइंट फैमिली का फैक्टर है। ठीक है, हाई इंटरेक्शन होती है, सारे एक दूसरे की तरफ इंटरेक्ट होंगे तभी तो एक फैमिली के अंदर रह सकते हैं। बिग मैस होता है, ठीक है, किचन बड़ा होगा, ठीक है। उसके बाद जनरेशन रिलेशनशिप भी क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। मतलब तीन चारों के चारों जो पार्ट हैं वो जॉइंट फैमिली की प्रॉपर्टीज़ हैं, तो हमें not related निकालना था, सारे रिलेट करते हैं, इसका मतलब आंसर आएगा E, all of them is the right answer for this question. तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस के साथ। Thank you for watching this video, subscribe करना ना भूलें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।